नमस्कार, आज मैं आपको बाल राधा रानी की स्थापना, सेवा पूजा के नियम और उनके कुछ मंत्रों के बारे में बताने जा रही हूँ। श्री कृष्ण भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं तो राधा रानी माँ लक्ष्मी का अवतार मानी जाती है। राधा बिना तो कृष्ण है ही नहीं। राधा का उल्टा होता है धारा। धारा का अर्थ है करंट यानी जीवन शक्ति। श्री कृष्ण की जीवन शक्ति राधा है। श्री कृष्ण देह हैं तो श्री राधा आत्मा, कृष्ण शब्द हैं तो राधा अर्थ, कृष्ण गीत हैं तो राधा संगीत, कृष्ण बंसी हैं तो राधा स्वर, दोनों एक दूसरे से अलग है ही नहीं। राधा नाम की महिमा अपरंपार है। श्री कृष्ण स्वयं कहते हैं, जिस समय मैं किसी के मुख से रा सुनता हूँ उसे मैं अपना भक्ति प्रेम प्रदान करता हूँ, और धा शब्द के उच्चारण करने पर तो मैं राधा नाम सुनने के लोभ से उसके पीछे चल देता हूँ। कृष्ण जगत को मोहते हैं और राधा कृष्ण को, तभी तो श्री कृष्ण से पहले राधा रानी का नाम लिया जाता है। वैसे तो राधा ही कृष्ण है, कृष्ण ही राधा है, पर अगर किसी को राधा रानी की सेवा का मौका मिलता है तो वो तो कोई सौभाग्यशाली ही है। आइए जानते हैं बाल रूप राधा रानी की स्थापना और उनकी सेवा पूजा के नियमों के बारे में। वैसे तो राधा रानी की इच्छा होगी तो वो कभी भी आपके घर आ सकती हैं, पर अगर आप शुभ दिन देखकर लाना चाहते हैं तो आप पूर्णिमा, अक्षय तृतीया या एकादशी पर भी ला सकते हैं। इसके अलावा राधा अष्टमी पर भी इनकी स्थापना करना बहुत शुभ रहता है, क्योंकि वो माँ लक्ष्मी का ही रूप है। तो शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को भी इनकी स्थापना की जा सकती है। लड्डू गोपाल जी की तरह ही आप पहले उनकी प्राण प्रतिष्ठा खुद भी कर सकते हैं और पंडित जी से भी करवा सकते हैं। प्राण प्रतिष्ठा नहीं भी करना चाहते तो पंचामृत से स्नान करवा के उनकी स्थापना कर सकते हैं। आपने उनकी प्राण प्रतिष्ठा लड्डू गोपाल जी की तरह ही करनी है। इसके लिए पहले दिन उन्हें अन्न में रखना है, दूसरे दिन सब्जियों में, तीसरे दिन फलों में, चौथे दिन फूलों में। ये चार दिन आप सुबह दोपहर शाम राधा रानी के मंत्रों का जाप करते रहें। पांचवें दिन फूलों से निकालकर उन्हें पंचामृत से स्नान करवाएं, शुद्ध जल से करवाएं। इसकी डिटेल में इंफॉर्मेशन के लिए आप लड्डू गोपाल की सेवा पूजा का वीडियो देख सकते हैं। सब वैसे ही करना है। आप चाहें तो एक दिन में भी इनकी प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हैं। जैसे लड्डू गोपाल की वीडियो में मैंने बताया है, स्नान के बाद उनको नए कपड़े पहनाकर उनका पूरा श्रृंगार करें। राधा रानी का श्रृंगार लड्डू गोपाल से थोड़ा अलग होता है।
उनको सुंदर सी ड्रेस पहनाएं। कोशिश करें कि राधा रानी और लड्डू गोपाल की ड्रेस एक जैसी ही हो। फिर उनको ज्वेलरी पहनाएं। उनके बाल आप अपनी पसंद के अनुसार लगा सकते हैं। खुले बाल, दो चोटियां या बन यानी जूड़ा बना सकते हैं। ज्वेलरी में उन्हें हार, कंगन, नथ, पायल, कान की बाली, मुकुट, चंद्रिका या मांग का टीका लगा सकते हो। जैसे लड़कियों को सजने संवरने का शौक होता है, वैसे ही अच्छे से उन्हें सजाएं। नेल पेंट लगाएं, आलता लगाएं, चुनरी ओढ़ाएं, इत्र भी ज़रूर लगाएं। कमल या गुलाब का इत्र ले सकते हैं। काजल, लिपस्टिक, बिंदी, कमरबंद भी पहना सकते हैं। आप चाहो तो गजरा भी लगा सकते हैं। आप जैसे अपनी राधा रानी को सजाना चाहें सजा सकते हैं। फिर उन्हें शीशा ज़रूर दिखाएं। उनके साथ अपना कोई ना कोई रिश्ता ज़रूर बनाएं। कई लोग लड्डू गोपाल को अपना पुत्र मानते हैं तो राधा रानी का अपनी बहू के रूप में स्वागत करते हैं। स्थापना करने के बाद उनकी लड्डू गोपाल के साथ पूजा करें। सबसे पहले गणेश जी की पूजा ज़रूर करें, फिर उन्हें भोग लगाएं। राधा रानी के लिए खीर ज़रूर बनाएं। उनका पसंदीदा भोग अरबी की सब्जी भी बना सकते हैं। कान्हा जी के लिए माखन मिश्री रखें। इसके अलावा आप इस दिन जितना ज़्यादा करना चाहे कर सकते हैं। हलवा, पूरी, मेवे, मिठाई, मौसमी फलों या कई तरह के पकवानों का भोग लगा सकते हैं। उनको श्रृंगार का सामान अर्पित करें, उनकी आरती करें। जब उनकी स्थापना करें तो राधा रानी का लगातार मंत्र बोलते हुए ही उनकी स्थापना करें। इस दिन आप चाहें तो रिश्तेदारों, आस पड़ोस के लोगों को बुला सकते हैं। भजन, कीर्तन, हवन करवा सकते हैं। जैसे कोई खास दिन होता है, जिस तरह से खुशियां मनाई जाती हैं वैसे ही मनाएं। गरीबों को प्रसाद, दान दक्षिणा ज़रूर दें। कई लोग अपने आप को उनकी सखी मानते हैं या कई लोग लड्डू गोपाल को अपना भाई मानते हैं तो राधा रानी के साथ अपना भाभी का रिश्ता रखते हैं। आप जो रिश्ता उनके साथ बनाना चाहे बना सकते हैं। उनको एक प्यारा सा नाम भी ज़रूर दें, जैसे किशोरी, लाडली, राधे, जो भी आप देना चाहें। उनकी रोज़ की सेवा पूजा वैसे ही करनी है जैसे आप लड्डू गोपाल की करते हैं। सुबह जैसे लड्डू गोपाल को उठाते हैं वैसे ही उन्हें उठाएं। सुबह सबसे पहले लड्डू गोपाल के साथ ही उन्हें दो गिलास में पानी दें, उन्हें नहलाएं, उनका श्रृंगार करें। खुद नहाने के बाद ही उन्हें जगाएं जैसे लड्डू गोपाल को जगाते हैं। सुबह, दोपहर, शाम, रात को चार बार उन्हें भोग लगाएं। सुबह शाम उनकी आरती करें। हो सके तो घर के सारे सदस्य मिल के आरती करें। उनको सुबह उठाना, नहलाना, भोग लगाना, सुलाना, सब सेवा लड्डू गोपाल जी की तरह ही करनी है। उनका कोई भी भजन, लोरी या मंत्र बोलते हुए बहुत प्रेम के साथ उनकी सेवा करें। दोपहर के भोग के बाद उनके आराम करने के लिए पर्दे लगा दें। दोपहर में उनकी ड्रेस चेंज नहीं करनी है, मुकुट उतार सकते हैं क्योंकि ऐसे ही राधा रानी थोड़ी देर के लिए आराम करेंगी। पर रात को उनको हल्के कपड़े पहनाकर प्यार से सुलाएं और आगे पर्दा कर दें। रात को सुलाने से पहले दूध का भोग लगाएं। लड्डू गोपाल और राधा रानी के लिए दो गिलास में दूध रखें। कई लोग उनकी रात को इत्र से मालिश करके सुलाते हैं ताकि उनको अच्छी नींद आए। आप चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं। राधा रानी को नीचे के कपड़े पहनाकर ही नहलाएं। राधा रानी के साथ उनकी अष्ट सखियां भी ज़रूर रखें क्योंकि राधा रानी अपनी अष्ट सखियों के बिना नहीं रह सकती। लड्डू गोपाल जी तो तुलसी पत्र के बिना भोग नहीं स्वीकार करते हैं, पर राधा रानी बिना तुलसी पत्र के भी भोग ले लेती हैं। पर अगर खाने के लिए कुछ एक साथ ही लड्डू गोपाल और राधा रानी के लिए रखें तो तुलसी पत्र डाल के ही रखें, आगे पर्दा कर दें ताकि वो प्रसाद ग्रहण करें। तीज त्योहार पर उन्हें पंचामृत से स्नान करवाएं। आप उन्हें शंख से भी स्नान करवा सकते हैं। उनके लिए उपहार लाएं, श्रृंगार का सामान ज़रूर दें। जैसे तीज त्योहार पर घर की सभी औरतें श्रृंगार का सामान लेती हैं, उनके लिए भी ज़रूर लाएं। राधा रानी का बाल स्वरूप है तो बाल स्वरूप की तरह ही उनकी सेवा पूजा करें, लाड लडाएं। कभी-कभी आप चाहो तो उन्हें फूलों के गहने बनाकर भी श्रृंगार कर सकते हैं। घर और मंदिर की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। उन्हें भी लड्डू गोपाल के साथ बाहर घुमाने ज़रूर ले जाएं। श्रद्धा भाव से उनकी सेवा पूजा करें। आप राधा रानी की चरण सेवा भी कर सकते हैं। ये आप सुबह शाम किसी भी समय कर सकते हैं। इसके लिए एक बर्तन ले लें जिसमें राधा रानी अच्छे से बैठ सके। इस समय उन्हें हल्के कपड़े पहनाएं। पहले उनके चरणों पर जल डालें। अष्टगंध चंदन का लेपन राधा रानी के चरणों पर करें। हल्के हल्के हाथों से मसाज करें, फिर जल से धो दें। फिर कॉटन से उनके चरणों पर गुलाब जल लगाएं, फिर आलता लगाएं, नेल पेंट लगाएं, फिर उनको पायल पहनाएं। ये चरण सेवा आप उनका भजन या मंत्र बोलते हुए करें। चरण सेवा आप लड्डू गोपाल जी की भी कर सकते हैं। अब मैं आपको राधा रानी के कुछ मंत्र बताती हूँ। राधा रानी का गायत्री मंत्र इस प्रकार है। ओम वृषभानुजाय विद्महे कृष्ण प्रियाय धीमहि तन्नो राधा प्रचोदयात्। उनका एक और मंत्र है, इनकी स्थापना के बाद भी आप ये मंत्र बोल सकते हैं। नमस्ते परमेशनी रास मंडल वासिनी रासेश्वरी नमस्ते स्तु कृष्ण प्राणाधिक प्रिय। इसका अर्थ है रास मंडल में निवास करने वाली हे परमेश्वरी आपको नमस्कार है। श्री कृष्ण के प्राणों से भी अधिक प्रिय हे रासेश्वरी आपको नमस्कार है। पैसों की तंगी हो या धन वृद्धि करना चाहते हो तो लक्ष्मी प्राप्ति के लिए मंत्र इस प्रकार है। ओम हनीम राधिकाय नमः या ओम हनीम श्री राधाय स्वाहा। इनमें से किसी भी मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें। राधा रानी की कृपा प्राप्ति के लिए एक और आसान मंत्र है श्री राधाय स्वाहा। भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की कृपा उनके सब भक्तों पर हमेशा बनी रहे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।